बाज़ार में आजकल cake बहुत ज़्यादा महंगे हैं और बच्चे अगर फरमाइश करते हैं तो सौ दफ़ा सोचना पड़ता है cake लेने के लिए, तो वो आप आसानी से घर में भी बना सकते हैं कम पैसों में और जो चीज़ें घर पे मौजूद हैं उन्हीं से आप बना सकते हैं। जैसे कि ये मैंने लिया है एक कप आटा और एक चम्मच बेकिंग पाउडर। जी हाँ, मैदा अगर नहीं है तो आप घर से आटा ले सकते हैं। एक कप मैंने लिया है यहाँ पर और इसको छान के यूज़ करूँगी। और ये वाला है बेकिंग पाउडर और इसके साथ मैंने ऐड करना था कोको पाउडर, जो कि इत्तेफाक से मेरी नज़र पड़ गई तो पता चला कि इसकी तो डेट एक्सपायर हो चुकी है, तो फिर मैंने इसको स्किप कर दिया। अदरवाइज़ अगर आपके पास है तो आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर ये है वनीला एसेंस, ये भी मैं आगे चलकर यूज़ करूँगी। और ये है जी एक अंडा और एक कप चीनी। इसको मैंने हाथ से ही देखिए अच्छे से फेंट लिया है और फ्यू ड्रॉप्स मैंने ये वनीला एसेंस के इसमें ऐड कर दिए हैं। और ख़ूब अच्छे से इसको फेंटना है। बीटर ना भी हो तो आप सिंपल चम्मच से ही हाथ से आप उसको फेंट सकते हैं। टाइम लग जाता है बट ये है कि अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। देखिए कैसा फ्लफ़ी सा हो गया ये। और यहीं पर अब इसके अंदर हाफ़ कप आप घी ऐड कर दीजिएगा जब चीनी और अंडा अच्छे से मिक्स हो जाए तो। और ये है जी मोल्ड जिसके अंदर मैंने cake बनाना है। तो सबसे पहले आपने इसको ही रेडी करके रखना है। ये मैंने पेपर लगा दिया है। बटर पेपर ना हो तो आप सिंपल कॉपी से एक पेज फाड़ लीजिएगा और उसको आप घी लगा के इस तरह से अच्छी तरह से अंदर सेट कर दीजिएगा। और ये जो कप मैंने दिखाया है इसी से मैंने नाप तोल की है, एक कप चीनी और एक कप आटा। और सिंपल देखिए सिर्फ एक अंडा मैं यूज़ कर रही हूँ उसमें। खूब अच्छे से इसको फेंटते जाना है, फेंटते जाना है। और यहाँ पर ये मैंने अच्छे से फेंट लिया है और इसके अंदर अब मैं ये छान कर जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स थे वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। हाफ़ हाफ़ करके कर लीजिएगा ऐड ताकि मिक्स करने में आसानी हो। और ये देखिए इसकी मिक्सिंग बहुत अच्छे से आपको करनी होगी, कट एंड फोल्ड इस तरह से। और ये देखिए ये हो चुकी है मिक्सिंग। अगर आपको ये थोड़ा थिक लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं।
ये देखिए, बट जो भी चीज़ आप यूज़ करेंगे रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए, ठंडी ना हो। और ये मैंने डाल दिया है इसको मोल्ड में और अब मैं इसको रखूँगी देगची के अंदर जो कि प्री हीट कर ली है मैंने। अगर आप ओवन में रखेंगे तो 180 डिग्री पे रखिएगा 20 मिनट्स के लिए। और अच्छे से टैप कर लें इसको। और यहाँ पर ये देखिए, ये देगची है जिसको मैंने प्री हीट किया है। इसके अंदर एक स्टैंड रख लिया है, आप कोई भी प्याली रख सकते हैं। और cake रख दीजिएगा और ये डेढ़ घंटा लग जाएगा आपको देगची में ये बेक करने में। और बहुत अच्छे से ये बेक हो चुका है, बहुत गर्म है और गरम गरम मोल्ड से नहीं निकालना चाहिए, इसको पहले ठंडा करना चाहिए। बट वीडियो बनानी थी इसलिए मैंने इसको गरम ही निकाल लिया है। और ये जो पेपर लगा हुआ था इसको मैं रिमूव कर रही हूँ। और cake देखिए बहुत अच्छा सा बन चुका है, कलर भी बहुत अच्छा आया है और बहुत सॉफ्ट है ये। और अब इसको मैं गरम गरम को ही आपको कट करके दिखाऊंगी। ये देखिए कलर आप चेक कीजिए, ये देखिए ये मैंने कट कर दिया है और इसका आप देखिए कि धुआं भी निकल रहा है अभी इसमें से कि इतना ज़्यादा गर्म है और सॉफ्ट है। आप इसको चेक कीजिए कि बहुत सॉफ्ट है ये और बहुत अच्छा बना है और बहुत यम्मी बना है।